नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel math Gyan by SK में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखेंगे वज्र गुणन विधि, जिसे हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं, cross multiplication मेथड। तो दोस्तों यह विधि क्यों यूज करते हैं, तो यह विधि रैखिक समीकरण को हल करने के लिए काम काम में लेते हैं। तो हमें दो रैखिक समीकरण दी हुई है, two x minus y equal to four, x plus three y equal to nine. ये दो रैखिक समीकरण है। रैखिक समीकरण क्यों बोलते हैं, linear equation है ये। linear equation क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये एक वेरिएबल में, दो वेरिएबल में है और इनकी पावर कितनी है, एक है, एक एक पावर है। एक्स और वाई वेरिएबल में दो रैखिक समीकरण हमें दी हुई है। इनको सोल्व करना है। सोल्व करने का मतलब क्या है, एक्स की वैल्यू निकालना और वाई की वैल्यू निकालना। तो ये हम वज्र गुणन विधि से निकालेंगे। इससे पहले मैंने एक वीडियो डाली थी, उसमें मैंने प्रतिस्थापन विधि से रैखिक समीकरण को हल करना बताया था। वो विधि भी आप देख सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो चलिए देखते हैं क्या है ये विधि। तो दोस्तों इसमें क्या करते हैं हम, इनके कोफिशिएंट जो x के कोफिशिएंट हैं, y के हैं और ये कांस्टेंट है, इन सभी को लिख लेते हैं। तो x का कोफिशिएंट कितना है, दो है। x का गुणांक कितना है, दो है, तो दो लिखते हैं। फिर ये इसका कितना है, y का माइनस का एक, फिर कांस्टेंट है तो इसको लेफ्ट साइड में लेके आते हैं। इस विधि में क्या करेंगे दोस्तों, बराबर जीरो करना पड़ता है दोनों समीकरण को, तो बराबर जीरो कर लेते हैं। तो दो एक्स माइनस वाई माइनस चार बराबर जीरो। और इसी प्रकार दूसरी इक्वेशन को क्या लिखेंगे हम, x plus three y minus nine equal to zero. बराबर जीरो करने के बाद दोस्तों अब क्या करेंगे, इनके कोफिशिएंट को लिखते हैं। तो दो आ जाएगा, फिर क्या आ जाएगा माइनस का एक, और फिर क्या आ जाएगा माइनस का चार। इसी प्रकार दूसरी इक्वेशन की क्या आ जाएंगे कोफिशिएंट, एक आ जाएगा इसका, इसके एक है मल्टीप्लाई में तो एक आ जाएगा, और इसके क्या है तीन है, और इसमें क्या है माइनस का नौ। इनको एक बार और लिख लेते हैं, रिपीट कर देते हैं इनको। तो रिपीट करेंगे तो दो आएगा, फिर माइनस एक आएगा, इधर क्या आएगा एक आएगा, तीन आएगा। ये लिखने के बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, x लिखेंगे बटे में बराबर y लिखेंगे बटे में और बराबर एक लिखेंगे बटे में। तो दोस्तों x के नीचे क्या आएगा, x वाला ये टर्म है तो इसको हम छोड़ देंगे और बाकी जो दो हैं बचे हुए इनको गुणा करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई। तो माइनस एक को माइनस नौ से गुणा करेंगे कितना आएगा, प्लस का नौ।
अब माइनस लगाते हैं और तीन को गुणा करेंगे माइनस चार से तो कितना आएगा? माइनस का बारह, लेकिन माइनस का ये है तो कितना हो जाएगा? प्लस का बारह हो जाएगा ये। अब यहाँ y के नीचे क्या लिखेंगे? Y को जो छोड़ेंगे, ये y वाली टर्म थी तो इसको छोड़ेंगे तो यहाँ राइट साइड में क्या बच गया? माइनस चार, एक और दो, माइनस नौ। तो माइनस चार को एक से गुणा करेंगे तो कितना आएगा? माइनस का चार। माइनस लगाते हैं और दो को गुणा करेंगे माइनस नौ से कितना आएगा? माइनस का अठारह। लेकिन ये माइनस है तो कितना हो जाएगा? प्लस का अठारह। अब दोस्तों एक मतलब है कांस्टेंट, तो ये कांस्टेंट वाली टर्म थी, इसको छोड़ेंगे तो ये दोनों बचेंगे, ये दोनों, तो इन दोनों को गुणा करेंगे, दो को तीन से गुणा करेंगे छः, माइनस का माइनस और माइनस एक को एक से गुणा करेंगे कितना आएगा? माइनस का एक, तो ये क्या हो जाएगा? प्लस का एक। तो इस तरह से अब हम क्या लिखेंगे? x बटे ये कितना हो जाएगा? बारह नौ इक्कीस, y अपॉन नीचे कितना हो जाएगा? अठारह में इस चार घटाएंगे कितना आएगा? चौदह, बराबर एक बटे सात। दोस्तों यह आने के बाद हम क्या करेंगे, जो एक बटे सात है बराबर में है, ये तीनों बराबर में है, तो x बटे इक्कीस को एक बार एक बटे सात के बराबर में करेंगे और एक बार y बटे चौदह को एक बटे सात के बराबर में करेंगे। तो यहाँ x बटे इक्कीस बराबर एक बटे सात। अब दोस्तों ये इक्कीस इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा? गुणा में, तो x बराबर कितना हो जाएगा? इक्कीस बटे सात बराबर कितना हो जाएगा? तीन। इसी प्रकार y अपॉन चौदह बराबर किसके करेंगे? एक बटे सात के, तो y बराबर कितना हो जाएगा? चौदह बटे सात बराबर कितना? दो। तो हमें x की वैल्यू कितनी मिल गई दोस्तों? तीन, और y की कितनी मिल गई? दो। तो इस तरह से हम वज्र गुणन विधि से x और y की वैल्यू निकाल लेते हैं। इनको हम इक्वेशन में रख के देख भी सकते हैं, ये सेटिस्फाई करेगी, उसको जीरो बना देगी इक्वेशन को। अब हम देखते हैं एक और क्वेश्चन जिससे आपको और कंसेप्ट क्लियर होगा। अब हम देखते हैं एग्जाम्पल नंबर दो। तो दो एग्जाम्पल है, तीन एक्स प्लस दो वाई बराबर सात, दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर आठ। तो ये दो समीकरण दे रखी है, रैखिक समीकरण दे रखी है, इनको हमें सोल्व करना है, मतलब x और y का मान बताना है वज्र गुणन विधि से, वज्र गुणन विधि से। तो क्या करेंगे दोस्तों, ये जो सात है और आठ है इनको लेफ्ट साइड में लाएंगे तो ये माइनस के हो जाएंगे दोनों, तो इसको लेफ्ट साइड में ले आते हैं तो कितना होगा? तीन एक्स प्लस दो वाई माइनस सात बराबर जीरो, बराबर जीरो बनाना है इस विधि के लिए। और आठ को इधर लाएंगे तो ये भी माइनस का हो जाएगा, दो एक्स प्लस तीन वाई माइनस आठ बराबर जीरो। इस तरह से ये बराबर जीरो हो गई दोनों इक्वेशन। अब क्या करेंगे, इनके कोफिशिएंट को लिख लेते हैं, तो तीन दो माइनस सात, फिर एक बार रिपीट कर लेते हैं तीन और दो। फिर दोस्तों नीचे वाली इक्वेशन के कोफिशिएंट क्या है, दो है तीन है, माइनस का आठ है, रिपीट करते हैं, दो है, तीन है। लिखने के बाद दोस्तों अब क्या करेंगे, हम x लिखेंगे, x के नीचे बटे लगाएंगे, बराबर y लिखेंगे, बटे लगाएंगे, बराबर एक लिखेंगे, बटे लगाएंगे। अब दोस्तों यहाँ x के नीचे क्या लिखेंगे, x को छोड़ेंगे तो ये बच गया, इतना बच गया, इनको गुणा करेंगे, दो आठ है सोलह, माइनस के सोलह और सात माइनस को तीन से गुणा करेंगे तो कितना आएगा, माइनस का इक्कीस, लेकिन यहाँ माइनस आता है और ये माइनस कितना हो जाएगा, प्लस का इक्कीस, सात तीन इक्कीस, माइनस का इक्कीस होता है और माइनस पहले आएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस का इक्कीस। अब y की बात करते हैं तो y को लिख छोड़ते हैं तो ये बच गया, ये वाला ये वाला, इन दोनों को गुणा करते हैं, माइनस सात को गुणा करेंगे दो से तो माइनस चौदह, फिर माइनस लिखते हैं, माइनस आठ और तीन कितना हो जाएगा, माइनस का चौबीस, लेकिन ये माइनस है तो कितना हो जाएगा, प्लस का चौबीस। और अब करते हैं कांस्टेंट वाले की बात, तो माइनस सात बटे माइनस आठ है, ये कांस्टेंट वाला है तो इसको छोड़ेंगे तो इधर वाले गुणा करेंगे, तीन को तीन से गुणा करेंगे तो नौ, माइनस दो को दो से गुणा करेंगे तो सात, दो को दो से गुणा करेंगे चार। अब दोस्तों इनको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, x बटे इक्कीस में सोलह घटाएंगे कितना, पाँच, बराबर y अपॉन चौबीस में से चौदह घटाएंगे तो कितना आएगा, दस, बराबर एक बटे नौ में से चार घटाएंगे पाँच। अब दोस्तों इनको बारी बारी से तीनों बराबर में है तो एक बटे पाँच को पहले x बटे पाँच के बराबर रखेंगे, फिर y बटे पाँच के, तो यहाँ x बटे पाँच बराबर हो जाएगा एक बटे पाँच। इसी प्रकार y बटे दस बराबर क्या हो जाएगा, एक बटे पाँच। अब दोस्तों ये पाँच है, ये इधर आएगा तो गुणा में होगा, तो x बराबर पाँच बटे पाँच क्या हो जाएगा, हमें कितना मिल जाएगा, एक। इसी प्रकार y बराबर ये दस इधर आएगा गुणा में तो दस बटे पाँच बराबर कितना हो जाएगा, दो। तो x और y की वैल्यू हमें कितनी मिल जाती है, एक और y बराबर दो, एक और दो वैल्यू हमें मिल जाती है वज्र गुणन विधि से। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल पर नए सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।